फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे designer collar blouse. इसे हम बनाएंगे प्रिंसेस कट पर 34 साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन के बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग ली है हमने वन मीटर और Main Fabric भी हमने यहाँ पर वन मीटर लिया है। इसकी कटिंग पहले हम लाइनिंग पर करेंगे। तो स्क्रीन पर जो मेज़रमेंट दिख रहा है वही लेते हुए हमें इसकी मार्किंग करनी है। स्लीव्स के लिए हमें यहाँ पे पहले Fabric निकाल लेना है। स्लीव्स की लेंथ हमें टेन इंच रखनी है। वन इंच प्लस किया है मार्जिन के लिए, इलेवन इंच लिया है। इस तरीके से मार्किंग कर ली और अब हम फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो blouse की जो टोटल लेंथ है वो हमें थर्टीन पॉइंट फाइव इंच रखनी है। वन इंच इसमें प्लस किया है मार्जिन के लिए तो फोर्टीन पॉइंट फाइव इंच लिया है। और यहाँ पर शोल्डर लेंगे हम फाइव पॉइंट फाइव इंच। तो देखिए हमें इसे बोट नेक या जो हम Collar Blouse बनाते हैं उस टाइप से नहीं बनाना है हमें, हम अलग से इसमें कॉलर अटैच करेंगे। तो शोल्डर लिया हमने 5.5 इंच, आर्महोल लेना है 5.5 इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है 34 का फोर्थ पार्ट होगा 8.5 इंच, फ्रंट पार्ट है तो 2.5 इंच एक्स्ट्रा लेना है मार्जिन के लिए। स्ट्रेट में लाइन ड्रॉ करनी है। नीचे के साइड से वन इंच एक्स्ट्रा लेना है टक्स के लिए। वन इंच से आर्महोल की साइड गोलाई देनी है। तो ये हमने फ्रंट पार्ट की मार्किंग कर ली है और अब हम बैक पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो बैक पार्ट हमें ओपन रखना है जिसमें हम आई हुक लगाएंगे। तो इस तरीके से मैंने Fabric पर उल्टा कर लिया है और यहाँ से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमें स्ट्रेट लाइन कर लेनी है। यहाँ पे टोटल लेंथ हमें लेनी है 14.5 इंच, शोल्डर लेना है 5.5 इंच, आर्महोल लेना है 5.5 इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे 8.5 इंच, 2 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। वेस्ट है हमारी 28, उसका फोर्थ पार्ट लेना है 7 इंच, 2 इंच मार्जिन के लिए और 1 इंच टक्स के लिए। यहाँ से हम लाइन को ड्रॉ करेंगे। 1 इंच से आर्महोल के साइड गोलाई देनी है और इसे कट करेंगे। तो देखिए कट कर लिया, ये हमारा बैक पार्ट है और ये हमारा फ्रंट पार्ट है। तो फ्रंट पार्ट पर हम प्रिंसेस कट की मार्किंग करेंगे। यहाँ पर हमें 3.5 इंच पर मार्किंग करनी है। इसके जो हुक है वो बैक में आएंगे और टक्स पॉइंट लेना है हमें 10 इंच पर।
टेन इंच पर मार्किंग करेंगे और यहाँ पर हमें प्रिंसेस कट का शेप देना है। शेप हमने दे दिया। एक साइड से हमें हाफ़ इंच लेना है और दूसरी साइड से हमें वन इंच लेना है। लेंथ में हमने इसे टू इंच लिया और इस तरीके से शेप देना है। कट करेंगे इसे। अब नेक की कटिंग करनी है हमें यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे सेवन इंच पर। नेक की जो लेंथ है वो मैं सेवन इंच ले रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और आर्मोल की साइड से हमें मार्किंग करनी है फोर इंच पर। इन दोनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें यहाँ पे शेप देना है इस तरीके से। नेक की विड्थ हम रखेंगे टू पॉइंट फाइव इंच। तो टू पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग करते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। इसे कट करेंगे। तो देखिए इसे कट कर लिया। अब इसे हमें एक बार और कट करना है एक्स्ट्रा लेते हुए। ये देखिए इसको इस तरीके से रखना है। ऊपर की साइड से और साइड से हम एज it is marking करेंगे। नीचे के साइड से हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है इसको स्टिच करने के लिए। ये देखिए तो हमने यहाँ पर एक्स्ट्रा ले लिया है और इसे हम कट करेंगे। तो देखिए कट कर लिया हमने इसे। स्लीव्स कट करने के लिए आर्म होल को मेज़र करना है। हाफ इंच शोल्डर को स्टिच करने के लिए छोड़ना है। बाकी जो आर्म होल इसे मेज़र करेंगे। देखिए नाइन इंच आ रहा है। जो स्लीव्स हमने कट की थी तो स्ट्रेट में ही कट की थी, इसे अभी हमें थोड़ा और कट करना है। तो देखिए इस तरह से फोर फोल्ड कर लिया हमने इसे। स्लीव्स को थ्री पॉइंट फाइव इंच पर हमें डाउन करना है और इस तरीके से शेप देना है। शेप दे दिया। आर्म होल था हमारा नाइन इंच, तो ये एट इंच आ रहा है, तो वन इंच का हमें इसमें जॉइंट लगाना होगा। तो इसे अभी हमें इतना ही कट करना है। इसमें जब जॉइंट लगा लेंगे उसके बाद हम इसे कट करेंगे। इसे हम Main Fabric पर कट करेंगे। Main Fabric पर कट कर लिया और अब हम इसे स्टिच करेंगे। तो देखिए प्रिंसेस कट जो कट किया था ये वो है और यहाँ पे Main Fabric को हमें रॉन्ग साइड पर रखना है। उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए हमें इसे चारों साइड से स्टिच करना है।
इसका जो एक्स्ट्रा Fabric है उसे हम कट करेंगे। दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए, इस पार्ट को भी स्टिच कर लिया। अब देखिए पेपर पेस्टिंग लेना है, फोल्ड करते हुए नेक पर रखना है इसे और नेक की हम एज इट इज़ मार्किंग करेंगे। ये देखिए, तो हमने इसकी मार्किंग कर ली है और अब यहाँ पर हमें मार्किंग करनी है वन वन इंच पर। ये देखिए मार्किंग हमने कर ली वन वन इंच पर इस तरीके से और यहाँ से थोड़ा सा हमें इस तरह से शेप देना है। हल्का सा हमने इसे तिरछा कर दिया है और अब इसे हम कट करेंगे। इसे हम Lining Fabric पर पेस्ट करेंगे। तो देखिए हमने पेस्ट कर लिया इसे। अब यहाँ पर हमें एक Lining Fabric लेना है, उसके ऊपर मैन Fabric रखना है और उसके बाद जो हमने पेस्ट किया है उसे हम रखेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो मेरा मैन Fabric है वो पतला है, ट्रांसपेरेंट दिख रहा है, इसलिए मैंने यहाँ पर लाइनिंग यूज़ किया है अलग से। अगर आप मोटो Fabric लेते हो तो आपको लाइनिंग लेने की ज़रूरत नहीं है। और इस तरीके से हमने इसे स्टिच किया। कॉर्नर जो निकला है वहाँ पे कट लगाएंगे, एक्स्ट्रा Fabric कट करेंगे। यहाँ पर भी हमें कट लगाना है और इसे पलट लेना है। ये देखिए इसके जो कॉर्नर है वो अच्छे से निकालेंगे। और अब देखिए यहाँ पर हमें इसे रॉन्ग साइड पर रखते हुए लगाना है। ये देखिए इस तरीके से लगाएंगे, स्टिच कर लेना है इसे। और दूसरा जो पार्ट है उसे भी स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट को स्टिच कर लिया, कट लगा लेना है पूरे ही नेक पर, इसे पलट लेना है। ये देखिए इसे हमने पलट लिया है और अब साइड से हम इसे स्टिच करेंगे।
और अब जो प्रिंसेस कट के पार्ट है वो हमें यहाँ पे स्टिच करना है। दोनों ही पार्ट इसी तरीके से स्टिच करेंगे। तो देखिए स्टिच कर लिए, नीचे के साइड पट्टी लगाएंगे। पट्टी की विड्थ हमने 1.5 इंच रखी है। एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से करना है इस तरीके से। पट्टी को अंदर की साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करेंगे। पट्टी लगाकर कंप्लीट कर लिया है। ऊपर जो इसका शोल्डर है वो हम स्टिच करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमें स्टिच कर लेना है। चारों साइड से स्टिच कर लिया। जो नेक की साइड है वहाँ पर हमने ये पट्टी लगाकर इसे स्टिच करना है। तो पट्टी को हमने डबल करते हुए स्टिच किया है। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से कर लिए है। पट्टी को अंदर की साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करना है। दूसरा पार्ट भी कंप्लीट कर लिया और अब देखिए यहाँ पर हमें इसे इस तरीके से अटैच करना है। तो ये जो कॉलर टाइप की डिज़ाइन हमने बनाई है उसके साइड से हम इसे स्टिच करेंगे। ये देखिए हमने स्टिच कर लिया, दूसरा भी इसी तरीके से स्टिच कर लिया है। हाफ इंच आर्महोल के साइड पर हमें गोलाई देनी है, जो कि हम प्रिंसेस कट में बाद में ही कट करते हैं। फ्रंट पार्ट कंप्लीट हो गया। बैक पार्ट की मार्किंग करनी है नेक की। नेक की विड्थ हमने यहाँ पे 2.5 इंच रखी है। स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। नेक की जो लेंथ है वो मैंने यहाँ पर 11 इंच ली है। इस तरीके से शेप दिया है। कट करेंगे इसे। ये देखिए अब जो मेन Fabric है उसे राइट साइड पर रखना है। उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए नेक को स्टिच करना है। नेक को पलट लिया है इस तरीके से और एक स्टिच हम नेक के साइड से करेंगे।
साइड से भी स्टिच कर लिया है, एक्स्ट्रा Fabric कट कर लिया। अब यहाँ पर हम हुकी पट्टी लगा रहे हैं तो डबल करके हमें इसे स्टिच करना है। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करेंगे, ऊपर के साइड जो एक्स्ट्रा Fabric लिया है उसे फोल्ड करते हुए एक बार और इसे अंदर की साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। बैक टक्स लगाएंगे। बैक टक्स की जो लेंथ है वो हम फोर इंच रखेंगे। आई की पट्टी लगानी है तो उसे हमने विड्थ में टू पॉइंट फाइव इंच लिया है। एक्स्ट्रा Fabric जो लिया है उसे अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और स्टिच करेंगे। साइड से भी फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। यहाँ पर भी बैक टक्स लगाएंगे और नीचे के साइड पट्टी लगाएंगे जैसे कि हमने फ्रंट में लगाई थी। बैक पार्ट कंप्लीट कर लिया। अब ये स्लीव्स है, स्लीव्स में हमने जॉइंट लगा लिया। आर्महोल था नाइन इंच तो नाइन इंच पर मार्किंग करते हुए इसे कट किया। स्लीव्स राउंड था इलेवन इंच का हाफ लेंगे फाइव पॉइंट फाइव इंच और टू इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए। ये देखिए नाइन इंच है। टू पार्ट्स में हमें फ्रंट के लिए शेप देना है। शेप दे दिया, इसे हमने यहाँ पर लाइनिंग के साथ स्टिच कर लिया है। पेपर पेस्टिंग ली है और यहाँ पे हमें वन टू सिक्स इंच पे मार्किंग की। इसका सेंटर लिया थ्री इंच, यहाँ से हमने थ्री इंच लिया विड्थ से और इस तरीके से शेप दिया है। तो लेंथ में हमने इसे सिक्स इंच लिया, सिक्स इंच का सेंटर लिया थ्री इंच और विड्थ में इसे थ्री इंच लिया, इस तरीके से शेप दिया। वन वन इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है और इस तरीके से इसे कट करना है। इसे हम Lining Fabric पर पेस्ट करेंगे। देखिए सेंटर पर इस तरीके से मार्किंग करेंगे और जो पेस्ट कर लिया साइड से हमने इसे फोल्ड कर लिया। सेंटर पर रखते हुए रफ स्टिच करना है और अब जो डिज़ाइन हमने बनाई है वो हम स्टिच करेंगे। सेंटर पे जो एक्स्ट्रा Fabric है उसे हम कट करेंगे और कॉर्नर है वहाँ पर हमें कट लगा लेना है। इसे अंदर की साइड पलट लेना है। साइड से एक स्टिच करेंगे और देखिए यहाँ पर इसकी जो लेंथ है वो सेवन इंच ली, विड्थ इसकी फाइव इंच ली है। इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसे पलट लेना है।
तो देखिए इस तरीके से इसे पलट लिया, सेंटर पर हम मार्किंग करेंगे इसमें और यहाँ पर हमें प्लेट्स डालनी है इसमें। तो देखिए प्लेट्स डाल ली है इसमें। अब यहाँ पर हमने 1.5 इंच की पट्टी ली है, इसको फोल्ड करेंगे दोनों ही साइड से और स्टिच करेंगे। अब जो जहाँ पर हमने इसमें प्लेट्स डाली है सेंटर पर, वहाँ पर हमें इसे लगा लेना है और स्टिच कर लेना है। दूसरा बो भी इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। अब देखिए इसे सेंटर पर इस तरीके से रखते हुए स्टिच करना है। देखिए इसे स्टिच कर लिया। नीचे की साइड से यहाँ पर हम फोल्ड करेंगे तो देखिए जो मेन Fabric है उसकी लाइन यहाँ पर आ गई है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर एक साइड एक बार ही फोल्ड किया है। आप इसे दूसरी बार भी फोल्ड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने स्लीव्स को भी कंप्लीट कर लिया। शोल्डर स्टिच करना है, इस तरह से रखते हुए शोल्डर को स्टिच करेंगे। एक स्टिच बैक साइड पर करेंगे। अब यहाँ पर हम स्लीव्स लगाएंगे। तो स्लीव्स का जो एक्स्ट्रा Fabric कट किया था उसे हमें फ्रंट में स्टिच करना है। दूसरे साइड से भी स्टिच करेंगे इसी तरीके से। दूसरी स्लीव्स भी इसी तरीके से कंप्लीट कर लेनी है। स्लीव्स को लगा लिया है, सेंटर पर पिनअप कर लिया, साइड से हम इसे स्टिच करेंगे। एक्स्ट्रा जो Fabric है उसे कट कर लिया, blouse को उल्टा कर लिया, साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए हम इसे स्टिच करेंगे। फिटिंग लगानी है सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर। यहाँ पर हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, स्लीव्स राउंड लेना है 5.5 इंच। तीनों मार्किंग को मिलाते हुए फिटिंग लगानी है।
अब देखिए यहाँ पर हम लटकन बनाएंगे तो स्क्वायर पीसेस लिए हैं थ्री इंच के, इस तरीके से कट इसको फोल्ड करेंगे और स्टिच करेंगे। दूसरी लटकन भी इसी तरीके से बनाकर कंप्लीट करेंगे। लटकन हमने यहाँ पर बना ली है। यहाँ पे हमें 2.5 इंच पर मार्किंग की है डोरी जो है उसको लगाने के लिए। तो इस तरीके से स्टिच कर लिया।
देखिए
कॉलर लगानी है तो मिनिमम जो कॉलर रहती है वो 15 इंच की रहती है, तो 15 इंच की हम कट करेंगे। पेपर पेस्टिंग को हमने डबल करते हुए रख लिया है और जो कॉलर है इसकी लेंथ हम यहाँ पर ले रहे हैं 15 इंच, उसका हाफ लेंगे 7.5 इंच। देखिए, और यहाँ से हमें 3.5 इंच पर एक मार्किंग और कर लेनी है। यहाँ से हम 3.5 इंच पर मार्किंग करेंगे, यहाँ से हम 2.5 इंच पर मार्किंग करेंगे। इन दोनों मार्किंग को हमें यहाँ पे मिला लेना है। यहाँ से हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और यहाँ से हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए हमें इस मार्किंग को मिलाना है। तो इस तरीके से कॉलर की मार्किंग कर ली है और अब हम इसे कट करेंगे। इसे हम Lining Fabric पर पेस्ट करेंगे और इसके साथ हमने ये Main Fabric रखा रॉन्ग साइड पर। इसको सेंटर से एक रफ स्टिच कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये लाइनिंग यूज़ की है। अगर आपका जो फैब-, Main Fabric है वो मोटा हो तो आप सिर्फ Lining Fabric ही यूज़ कीजिएगा, लाइनिंग लेने की आपको ज़रूरत नहीं है। अगर पतला कपड़ा हो आपका Main Fabric तो आप यहाँ पे लाइनिंग यूज़ कर सकते हैं। सेंटर पर एक रफ स्टिच कर दिया है। साइड से इसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए फोल्ड कर लिया हमने। अब एक Lining Fabric और लेना है, इसके ऊपर इस तरीके से रखना है और पेपर पेस्टिंग के साइड से हमें इसे स्टिच करना है। ध्यान रहे कि जो हम stitching करेंगे वो पेपर पेस्टिंग पर नहीं आना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से कट हमने स्टिच कर लिया। एक्स्ट्रा Fabric कट करेंगे। नीचे के साइड से यहाँ से हमें हाफ इंच लेना है इसे फोल्ड करने के लिए। कॉर्नर जो है कट कर लेना है और यहाँ पर भी हम कट लगाएंगे और इसे पलट लेंगे। तो इसके जो कॉर्नर है वो अच्छे से निकालेंगे हम। आप इस पर आयरन भी कर सकते हैं। आयरन कर लिया है। अब जो देखिए हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया था उसे इस तरीके से फोल्ड करते हुए स्टिच करना है।
तो देखिए हमने इसे फोल्ड करते हुए स्टिच कर लिया। तो कॉलर हमारी बनकर कंप्लीट हो गई है यहाँ पे। देखिए इस तरीके से फोल्ड करते हुए आपको आयरन कर लेना है। यहाँ पे आप हुक आई और लगाई, हुक और आई लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, designer collar blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.